नमस्कार दोस्तों, आज हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे Ticket deposite receive TDR और EDR exceptional data report. तो सबसे पहले हम आपको दोस्तों बता दें TDR और EDR किनके लिए ज़रूरी होता है और यह जो ट्रेन में डेली Passenger है, यात्री हैं जो यात्रा करते हैं, उनके लिए बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि कभी कभार उनको टिकट कैंसिल करवाना पड़ता है और कई बार उनकी ट्रेन छूट जाती है, कई बार ट्रेन रद्द कर दी जाती है, तो उनको उनका धन वापसी या refund कहाँ से मिलेगा, उसके लिए TDR और EDR के बारे में जानना बहुत ही ज़रूरी है। तथा जो रेलवे में डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देते हैं उनके लिए भी बहुत ज़रूरी है ये। तो चलिए दोस्तों अपन डिस्कस करते हैं कि टी डी TDR क्या होता है। TDR एक धनमूल्य पुस्तक होती है। यह TDR धनमूल्य पुस्तक होती है और यह कब जारी किया जाता है? यदि कोई यात्री यात्रा के दौरान टिकट रद्द करवाना चाहता है तो उसको रद्द करवाने पर स्टेशन से नकद में धनराशि दे दी जाती है, लेकिन कुछ परिस्थितियों में उसको नकद में धनराशि नहीं होने पर उसको धनराशि नहीं देके उसको TDR जारी किया जाता है। तो ये TDR जब धन नहीं होता है, मतलब refund देने के लिए पैसे नहीं होते हैं, तब स्टेशन द्वारा TDR जारी किया जाता है। यह TDR कौन-कौन जारी कर सकता है? TDR ticket collector TC या एसएम स्टेशन मास्टर द्वारा जारी किया जाता है। यात्रा समाप्ति के तीन दिन तक TDR जारी कर सकते हैं। यदि आपने यात्रा की है या फिर आपकी ट्रेन छूट गई है तो आप तीन दिन तक TDR जारी कर सकते हैं। TDR जारी करते समय मूल टिकट को जमा कर लिया जाएगा तथा उसको TDR के साथ सीसीएम चीफ कॉमर्शियल मैनेजर को उस आपकी टिकट भेज दी जाएगी। TDR कितनी प्रतियों में बनाया जाता है? TDR तीन प्रतियों में बनाया जाएगा। एक कॉपी सीसीएम को भेजी जाएगी, दूसरी यात्री को दी जाएगी और तीसरी प्रति रिकॉर्ड में रखी जाएगी। यात्री के द्वारा 10 दिन के अंदर अंदर सीसीएम क्लेम को दावा करना होगा और किस माध्यम से वह अपने किराए की राशि प्राप्त करना चाहता है वह भी उसको बताना रहेगा। सीसीएम कार्यालय के द्वारा 30 दिन के अंदर अंदर प्राथमिकता के आधार पर आपका टिकट का refund और आपका राशि लौटा दी जाएगी। यदि आपका टिकट ऑनलाइन है तो उसका TDR ऑनलाइन ही भरना पड़ेगा और यदि आपका टिकट ऑफलाइन है तो आप टीसीआर स्टेशन पे किसी से भी अपना TDR भरवा सकते हैं। नेक्स्ट अपना टॉपिक है EDR, exceptional data report. तो दोस्तों अपन बता दें कि EDR क्या होता है, EDR कब कब जारी किया जाता है, EDR किसके द्वारा जारी किया जाता है। तो अपन देखते हैं EDR होता है exceptional data report. यह भी एक धनराशि धन मूल्य पुस्तक है, यह टीटी द्वारा बनाई जाती है। यह किन किन परिस्थितियों में यह EDR EDR exceptional data report TT द्वारा बनाई जाएगी? जब कोई यात्री नहीं आया हो, टिकट में उल्लेखित संख्या से कम यात्री आए हो, यात्रा के दौरान एसी फेल हो जाने पर यात्री को निम्न श्रेणी में यात्रा करने के लिए बाध्य होना पड़े, जब गाड़ी रद्द कर दी जाए, जब गाड़ी को की सेवा अस्त व्यस्त हो जाए और यात्री को यात्रा बीच में रद्द करनी पड़े, उस परिस्थिति में EDR जारी किया जाएगा। EDR भी तीन प्रतियों में बनाया जाता है, जिसमें से एक प्रति जाएगी पीआरएस आरक्षण कार्यालय को, जिसके आधार पर डेटा फीड किए जाएंगे। दूसरी प्रति टीटी के पास में रहती है और तीसरी प्रति रिकॉर्ड में रहती है। और धन वापसी कितने दिनों में, यात्रा यात्री यात्रा समाप्ति के 10 दिन के अंदर अंदर किराए की धन धन वापसी प्राप्त कर ली जाती है। धन वापसी कहाँ से प्राप्त करेगा? धन वापसी मूल पहचान पत्र के साथ उसको आरक्षण कार्यालय में जाके अपनी धन वापसी प्राप्त कर सकता है। तो दोस्तों ये हमने आपको यहाँ पे TDR और EDR डिस्कस किए गए हैं। तो दोस्तों हमारा वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर करें तथा चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि रेलवे से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन, कोई भी न्यूज़ और कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें। Thank you दोस्तों।